Maharashtra को यदि हम देखें तो वहाँ फरवरी के दूसरे सप्ताह में औसतन 3000 केसेस प्रतिदिन आते थे और अब जो वीकली औसत है Maharashtra में वो 44,000 से ज़्यादा केसेस प्रतिदिन आ रहे हैं। तो ये परिवर्तन Maharashtra में हुआ है। Maharashtra में जो केसेस आते हैं वो पूरे देश का 58% है। 58% of all active cases of the country are in Maharashtra as we talk to you today. अगर एवरेज डेली डेथ्स को देखें तो फरवरी के दूसरे सप्ताह में प्रतिदिन औसतन 32 मृत्यु कोविड से Maharashtra में होती थी। ये बढ़कर अब पिछले सप्ताह 250 मृत्यु प्रतिदिन हो गई हैं। मृत्यु के मामले में जब हम आपसे आज बात कर रहे हैं उस समय देश की कुल मृत्यु के 34% Maharashtra में होते हैं। तो ये चिंता की बात है। 58% सभी केसेस का एक राज्य में होना और 34% सभी मृत्यु का एक राज्य में होना, ये चिंता को बढ़ाता है। अगर हम देखें कि एवरेज डेली टेस्ट जो किए जाते हैं किसी भी राज्य में, पिछली बार हमने व्यापक रूप से इसकी चर्चा की थी और ये भी बताया था कि हमारा परामर्श राज्य सरकारों को है कि RT-PCR tests का अनुपात बढ़ाया जाए। Maharashtra में ये अनुपात पिछले कुछ सप्ताहों में घट रहा है। आप देखेंगे कि वो मैक्सिमम 3 मार्च से 9 मार्च के बीच में 71% था, उससे पहले 72% था, उसके बाद वो लगातार घटता रहा, 69% हुआ, फिर 64% हुआ। पिछले सप्ताह में राज्य में जो कुल टेस्ट किए गए उनके केवल 60% टेस्ट RT-PCR थे। हमारा परामर्श राज्यों को रहता है कि इसको 70% या उससे अधिक तक ले जाया जाए, क्योंकि ये बेहतर कैप्चर करता है राज्य की पॉजिटिविटी को। हाल में हमने Maharashtra को ये परामर्श दिया है कि जो कठिन इलाके हैं, जो जियोग्राफिकली डिफ़िकल्ट टेरेन है, वहाँ वो मोबाइल टेस्टिंग लैब्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। इस कार्य में ICMR Maharashtra शासन की मदद कर रहा है। अगर हम साप्ताहिक पॉजिटिविटी रेट्स को देखें तो ये घटकर 6% के लगभग हो गए थे फरवरी के प्रारंभ में Maharashtra में, लेकिन अब ये लगातार बढ़ रहे हैं। 20% हुए, फिर 23% हुए और पिछले सप्ताह में 24% हुए। तो ये भी चिंता का विषय ये दिखाता है कि ऐसे लोग जो कि इन्फेक्टेड हैं जिनको हमें आइसोलेट करना चाहिए, या तो घरों में या अस्पतालों में। संभवतः वहाँ हमें और अधिक कड़ाई से काम करने की आवश्यकता है। अब Chhattisgarh की बात करते हैं। जैसा मैंने आपको बताया कि Chhattisgarh मुख्य रूप से हमारे लिए चिंता का विषय इसलिए है कि छोटा राज्य है, आबादी भी कम है, उसके बावजूद देश के कुल कोविड केसेस का 6% और देश की कुल मृत्यु का 3% Chhattisgarh से रिपोर्ट किया जा रहा है। जब पहला चरण इस इन्फेक्शन का हमने देश में देखा था, उस समय Chhattisgarh की स्थिति इतनी चिंताजनक नहीं थी। ये फरवरी से जो हम दूसरा इन्फेक्शन देख रहे हैं पूरे देश में, उसमें Chhattisgarh में न केवल इन्फेक्शन ज़्यादा हो रहे हैं बल्कि मृत्यु भी ज़्यादा हो रही है। औसत मृत्यु अगर देखें तो यहाँ प्रतिदिन 38 मृत्यु पिछले सप्ताह में दर्ज की गई और औसत केस देखें तो 4,900 से कुछ अधिक दर्ज किए गए। हमारी मंशा कोई कंपैरिजन करने की भी नहीं है, न तो किसी राज्य की ओर उंगली उठाने की है, क्योंकि ये एक जॉइंट कोलेबोरेटिव एक्सरसाइज है जिसमें भारत सरकार राज्य सरकारों के साथ मिलकर काम करती है। लेकिन चिंता तब होती है जब बड़ी आबादी के राज्य जो इनके अगल बगल में हैं, वहाँ न केवल औसत केसेस कम हैं बल्कि औसत मृत्यु भी कम है। RT-PCR का जो अनुपात है कुल टेस्ट में वो केवल 30% है और ये घटा है। ये 34% और 36% भी हुआ करता था इस राज्य में, लेकिन ये घटकर 30% हो गया है। हमने ये टेस्ट बढ़ाने के लिए अनुरोध किया है। वीकली पॉजिटिविटी रेट लगातार बढ़ रहे हैं और 16.71% हैं। अगर Punjab को देखें तो देश भर के 3% केस Punjab से आते हैं अभी आज की स्थिति में, और देश में जो मृत्यु कोविड से हो रही हैं उसकी लगभग 4.5% Punjab में हो रही हैं। और जैसा मैंने Chhattisgarh के लिए कहा, वैसे ही अगर Punjab के अगल बगल के राज्यों से तुलना की जाए, दिल्ली से की जाए या हरियाणा से की जाए, तो न केवल एक्टिव केसेस के मामले में बल्कि मृत्यु के मामले में भी दिल्ली और हरियाणा के नंबर्स बहुत कम हैं Punjab के तुलना में। तो एवरेज केसेस Punjab में 2790 से अधिक रिपोर्ट हो रहे हैं। एवरेज डेली डेथ्स अब 58 हो गई हैं बढ़कर। एवरेज डेली RT-PCR का शेयर 76% है, ये संतोष की बात है। यहाँ 70% से अधिक हमेशा RT-PCR test रहे हैं। वीकली पॉजिटिविटी रेट लगभग 8.5% पर आकर ऐसा लगता है ठहर गई है, तो इसलिए टेस्ट्स की संख्या बढ़ाने की आवश्यकता है ताकि वीकली पॉजिटिविटी रेट को कम किया जा सके।
अगर कर्नाटक को देखें तो यहाँ भी एवरेज डेली केसेस लगातार बढ़ रहे हैं। 399 केस हुआ करते थे, ये बढ़कर अब 4376 हो गए हैं, यानी लगभग 4 गुना केसेस बढ़ गए हैं। अगर हम एवरेज डेली डेथ्स देखें तो ये 4 के लगभग थी फरवरी के प्रारंभ में, अब 20 हो गई हैं। RT-PCR का शेयर 90% से अधिक है, ये बहुत संतोष की बात है और लगातार इन्होंने इसको 90% से अधिक बना के रखा है। वीकली पॉजिटिविटी रेट WHO के मापदंड के हिसाब से अभी 5% से नीचे हैं, लेकिन क्योंकि बेस आबादी का बहुत बड़ा है तो 3.86% पॉजिटिविटी पे भी जो एब्सोल्यूट नंबर्स होते हैं इन्फेक्टेड केसेस के वो बढ़ जाते हैं, इसलिए चिंता की बात है। गुजरात को अगर हम देखें तो ये 260 केस यहाँ औसतन प्रतिदिन आते थे फरवरी के प्रारंभ में, अब 2640 हो गए हैं। एवरेज डेली डेथ्स 1 पर आ गई थी, ये 12 हो गई हैं। एवरेज डेली RT-PCR का शेयर काफ़ी घटा है, ये 50% हुआ करता था और अब घटकर 27% हो गया है। हमने राज्य सरकार का ध्यान इस ओर आकृष्ट किया है कि RT-PCR test का अनुपात बढ़ाने की तुरंत आवश्यकता है। वीकली पॉजिटिविटी रेट घटा है, ये मार्च के मध्य में लगभग 5.5% हो गया था, अभी घटकर 3.31% हुआ है। मध्य प्रदेश को देखें तो ये यहाँ भी केसेस बढ़े हैं, 2750 के लगभग प्रतिदिन केस आ रहे हैं। एवरेज डेली डेथ्स 13 हैं, ये 2 हो गई थी फरवरी के प्रारंभ में। RT-PCR का अनुपात 73% है, ये संतोष की बात है। वीकली पॉजिटिविटी रेट लगातार बढ़ रहा है, 10% हो चुका है, तो ये चिंता को बढ़ाता है। तमिलनाडु में 3104 केस औसतन अब आ रहे हैं और 15 मृत्यु के मामले औसतन आते हैं। RT-PCR test यहाँ हमेशा 90% से अधिक रहे हैं। इनफैक्ट तमिलनाडु बहुत कम ऐसे राज्यों में देश के है जहाँ की 95 से लेकर 98% तक कुल टेस्ट का RT-PCR test ही होते हैं। वीकली पॉजिटिविटी रेट इनका 4.17% है। दिल्ली की ओर अगर नज़र डालें तो दिल्ली में केसेस की संख्या लगातार घट रही थी, 132 प्रतिदिन औसतन केसेस आते थे फरवरी के प्रारंभ में, अब वो बढ़कर औसतन 2907 हो गए हैं। हालांकि अनेक दिन ऐसे रहे हैं जबकि इससे भी ज़्यादा केसेस आए हैं, but since we are talking of averages, therefore we are showing you this figure of 2907. Average daily deaths have increased from 2 which was in the beginning of February, to 12 now. And average daily RT-PCR share is hovering around 60 to 65. There is a possibility of ramping it higher. Weekly positivity rate, which had gone below 0.5%, has now steadily climbed up to 3.5%. If we look at Haryana, the cases have gone up to 1600 per day. Daily deaths are still below 10, but they have climbed up from 0 to 8, and average share of RT-PCR test again has been throughout more than 90%, which is a cause for satisfaction. Weekly positivity rate has increased and is now more than 7%. Kerala was showing a consistent declining trend, as you see, from 4,977 cases on a daily basis. It had steadily come down to 1,800 cases, but in the last 2 weeks, it has shown a slight increase, 2,000 cases and 2,500 cases. The deaths have more or less plateaued at 12 or 13 on an average every week. RT-PCR share is a cause for concern. It has never crossed more than 53%. In fact, off late it has declined. So we have advised the state appropriately. Weekly positivity rate is climbing up now. It has come down to less than 2%, but it is now 5%. The last state or UT of concern is Chandigarh. Small area-wise, small in terms of population, but if we see average daily cases, they have gone up from less than 20 to 287 per day, and average daily deaths <clears throat> have remained between 1 to 3. However, the positivity rate is climbing up and it has gone to 14%, and the share of RT-PCR test is 81%, which is good. So what have we done? <clears throat> We have deployed central teams in Maharashtra, Chhattisgarh and Punjab. There are 50 such high-level multidisciplinary public health teams. Each team consists of two people. One is a public health expert doctor and the other is a clinician doctor. So both are doctors. One is a public health person, other is a clinician. What would they be doing? They will be going to 30 districts of Maharashtra, 11 districts of Chhattisgarh and 9 districts of Punjab. When would they reach these districts? Either today or latest by tomorrow.
What would they do once they reach these districts? They would assist the state health department and the local district authorities in surveillance, control and containment measures. So when we say surveillance, control and containment measures, there are 5 thematic areas of this broad generic work, and these areas are, they will see how can we streamline testing, how can we make contact tracing including surveillance and containment more efficient, how can hospital infrastructure be strengthened including ICU beds, ventilator beds and oxygen beds, enforcement of COVID appropriate behavior, people should wear masks at all places, public places, properly, that means their nose and mouth must be covered, and they must avoid crowding and maintain physical distance, and COVID vaccination. So these are the 5 points that they would be assisting the state government and the district administration. They would also be submitting daily reports to the state government and to the Union Ministry of Health and Family Welfare. These teams will remain in these districts for 3 days to 5 days.